दोस्तों इस कहानी का टाइटल थोड़ा अजीब है लेकिन इस कहानी को पूरा सुनने के बाद आपको इसका मतलब अच्छे से समझा जाएगा एक बार एक प्राइमरी स्कूल की टीचर ने बच्चों का टेस्ट लिया और उनकी कौपियां जाचने के लिए घर लेकर आ गई बहुत सारी कौपियों को जाचने के बाद एक बच्चे की कौपी देखते देखते उसकी आँखे भर आई और आशू भी आ गए डौटे ऑफिस से तुरंट आए पती ने पूछा कि क्यों रो रहे हो तो उसने बताया कि आज सुबह मैंने टेस्ट लिया था तो मैंने बच्चों को बोला था कि तुम लोग अपनी सबसे बड़ी ख्वाहिश के उपर कुछ पंक्तियां लिखो तो एक बच्चे ने लिखा है कि उसकी सबसे बड़ी ख्वाहिश है कि भगवान उसको मोबाईल बना देगे यह सुनकर उसका पती जोर जोर से हंसने लगा और बोला कि इसमें रोने वाली क्या बात है तो टीचर बोली आगे तो सुनो की बच्चे ने क्या लिखा है ए बच्चे ने लिखा है कि यदि अगर मैं मोबाईल बन जाओ तो घर में मेरी एक खास जगह होगी और सारा परिवार मेरे आसपास रहेगा जब मैं बोलूँगा तो सारे लोग मुझे ध्यान से सुनेंगे ही नहीं बलकि मुझे रोका टोका भी नहीं जाएगा और ना ही बुलते सवाल होंगे पापा ओफिस से आने के बाद धके होने के बावजूद भी मेरे साथ बैठेंगे मम्मी को जब तनाफ होगा तो मुझे डाटे भी नहीं बलकि मेरे साथ रहना चाहेंगे और मेरे बड़े भाई बहन मुझे अपने पास रखने के लिए जगडा करेंगे और यहां तक कि अगर मैं बंद रहूंगा तब भी मेरी अच्छे से देखभाल हो और मोबाईल के रूप में मैं सब को खुशी भी दे सकूँगा यहां सब सुनने के बाद उसका पती थोड़ा गंभीर हो गया और बोला है भगवान बेचारा बच्चा उसके माबाब जरा भी उस पर ध्यान नहीं देते तो उसकी पत्मी ने आसू भरी आँखों से उसकी तरफ देखा और बोली जानते हो यहां बच्चा कौन है हमारा अपना बच्चा हमारा छोटू है दोस्तों सोचिए यह छोटू जैसा किस्सा आपके बच्चे का तो नहीं आज की भागदौर भरी जिन्दगी में हमें वैसे ही एक दूसरे के लिए बहुत कम वक्त मिलता है और अगर हम वह वक्त भी टीवी देखने और मोबाइल में खेलने और फेस्बूक में गवा देंगे तो हम कभी भी अपने रिष्टों की एहमियत और उनसे मिलने वाले प्यार को नहीं समझ पाएंगे त्रिप्या रिष्टों को प्यार कीजिए बस यही विंती में इस कहानी के जरिये करना चाहूँगा आपका कीमती समय देने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद